हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं 3 सितंबर यानी आज के ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। आज का वीडियो इंपॉर्टेंट क्यों होने वाला है, because ज़्यादातर बात करेंगे TAMILNAD MERCANTILE BANK के बारे में, because कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें जो है वो बाहर आती हुई देखने को मिली है। कंपनी ने अपने एंकर इन्वेस्टर्स को यहाँ पर शेयर्स अलॉट कर दिए हैं, जो अलॉट किए हैं वो भी अपने आप में काफ़ी इंटरेस्टिंग है, उसके बारे में तो बात करेंगे ही करेंगे। लेकिन दोस्तों TAMILNAD MERCANTILE BANK के जो सबसे ज़्यादा शेयर होल्डर्स थे, basically share holders in the sense कि दोस्तों जो TAMILNAD MERCANTILE BANK के कुछ स्टेक रखते थे, उन्होंने एस ए टी को अप्रूव किया था। एस ए टी को अप्रूव किया क्यों था? वो चाहते थे कि जो आईपीओ है वो अभी डिले हो जाए। उसके ऊपर भी एस ए टी ने जो फैसला दे दिया है वो बहुत अहम है, लेकिन क्यों चाहते थे जो शेयर होल्डर्स थे कि अभी आईपीओ ना आए, सब कुछ आपको दोस्तों इस वीडियो में पता चलेगा। तो मैं आपको यही कहूँगा कि पूरा देखिएगा because ये इंपॉर्टेंट है आपको जानना before applying to TAMILNAD MERCANTILE BANK। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए क्या निकल के आई खबर। सबसे पहले जो बात कर रहे हैं, S A T dismisses plea against T M B I P O। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही है कि एस ए टी ने जो शेयर होल्डर्स गए थे उनकी जो पिटीशन थी उसको देखिए डिसमिस कर दिया और उन्होंने ये कह दिया कि नहीं आईपीओ आता हुआ देखने को मिलेगा। एस ए टी यानी सिक्योरिटीज़ अपीलेट ट्रिब्यूनल, यानी अगर जब भी दोस्तों यहाँ पे जाना रहता है किसी भी कंपनी शेयर होल्डर्स को किसी कंपनी के खिलाफ, तो वो एस ए टी में जाते हैं। तो इसी में देखिए जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स थे टी एम बी के, देखिए कोई आइडेंटिफाइड तो इनके प्रमोटर्स है नहीं, कंपनी आपको देखने को मिलता है जो मैनेज होती है उसमें कोई कंपनी के प्रमोटर्स नहीं है, बट जो माइनॉरिटी स्टेक होल्डर्स थे वो लोगों ने अप्रोच किया था एस ए टी को। और एस ए टी को यहाँ पर क्यों अप्रोच किया था, ताकि जो अपकमिंग इनिशियल पब्लिक ऑफर है वो ना आए। लेकिन यहाँ पर एस ए टी ने दोस्तों इनकी जो आ, कह सकते हैं याचिका थी बेसिकली उसको खारिज कर दिया है। All appeals have been dismissed by justice Tarun Agarwal. साफ साफ दोस्तों ये निकल के आ चुका है, क्योंकि जो भी बातें की गई थी वो किसी भी मेरिट पे नहीं की गई थी। और जो फाइनल डिसीजन दोस्तों है उस पर यहाँ पे साफ साफ कह दिया है कि आईपीओ जो है वो बेसिकली आता हुआ देखने को मिलेगा। बट अपने आप में देखिए ये इंपॉर्टेंट माजरा क्यों है, because ये समझ नहीं आएगा काफ़ी लोगों को कि क्यों जाते हुए देखने को मिले। तो देखिए एक बात यहाँ पे जो साफ साफ निकल के आती है, जैसा मैंने कहा शुरुआत में भी, कि कोई इनके आइडेंटिफाइड प्रमोटर्स नहीं है। कंपनी के बात हम कुछ उनकी नहीं कर रहे हैं जो यहाँ पे सीईओ है या फिर मैनेजिंग डायरेक्टर है, उन सब की नहीं, आइडेंटिफाइड प्रमोटर्स की। क्योंकि याद रखिएगा ये जो बैंक है ये कोई पी पब्लिक बैंक तो है नहीं कि पीएसयू बैंक तो है नहीं, लेकिन ये एक प्राइवेट बैंक है। और प्राइवेट बैंक में दोस्तों प्रमोटर्स का आइडेंटिफाइबल नहीं होना वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है। इसलिए माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स कह गए थे कि नहीं अभी आईपीओ आपको नहीं लाना है, और इसके लिए वो एसएटी चले गए। बट बेसिकली उनका यहाँ पे जो अप्रूवल था वो खारिज कर दिया। अब अगर आप देखेंगे दोस्तों ये जो आईपीओ आता हुआ देखने को मिला है वो आता हुआ देखने को मिला है पाँच सौ पच्चीस रुपये के आसपास का।
और उन्होंने यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने कहा कि आईपीओ की प्राइस बैंड तो ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि TAMILNAD MERCANTILE BANK ने अपने एंकर इन्वेस्टर्स को 363.5 करोड़ पे, अ, 5 करोड़ के जो दोस्तों शेयर्स है वो बेसिकली अलॉट कर दिए। लेकिन अब अपने आप में फिर से एक इंटरेस्टिंग चीज़ निकल के आती है, क्योंकि माना जा रहा है कि जो प्राइस अलॉट की गई है वो की गई है एट 510। अब ये अपने आप में एक बहुत बड़ी चौंकाने वाली बात है, क्योंकि कभी भी कोई कंपनी जो अपर प्राइस बैंड होती है उसके नीचे शेयर्स को अलॉट नहीं करती है, लेकिन जो अलॉट किया गया है वो किया गया है एट रुपीज़ 510। अब 510 पे किस बेसिस पे किया गया ये किसी को नहीं पता है। लेकिन दोस्तों जब आईपीओ आता हुआ देखने को मिल रहा है एट अ हायर प्राइस और जिससे कम पे आप दे रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है? क्या ये प्राइस बैंड जो है वो सही नहीं है? क्या इस प्राइस बैंड से और नीचे आना चाहिए था? अब ये क्वेश्चंस डेफिनेटली अराइज हो रहे हैं, बिकॉज 510 रुपये पे दोस्तों करने का क्या रीज़न था ये कम से कम कंपनी को बताना चाहिए। Because as a share holder अगर आप यहाँ पे आईपीओ में पैसा लगाते हैं, फॉर सपोज आप शेयर होल्डर बन जाते हैं, तो फिर आपको किस बेसिस पे जो शेयर है वो हायर प्राइस पे दिया जा रहा है? अगर एंकर पोर्शंस को 510 पे दिया जा रहा है तो ये आपका भी एक राइट है कि आपको भी कम प्राइस पे मिला जाए। तो मुझे लगता है कि ये जो कंपनी ने किया है वो डेफिनेटली फिर से सवालों के घेरों में आती हुई देखने को मिल गई है। 525 रुपये का दोस्तों प्राइस बैंड है, 5 से 7 तारीख के बीच में ये आईपीओ आपको ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन 510 पे जो किया गया है वो डेफिनेटली दोस्तों एक अजीब सी बात निकल के आई है जो मुझे लगता है कि नहीं करना चाहिए। 525 पे ही शेयर्स देने चाहिए, अदरवाइज आप जो पब्लिक को बोल रहे हैं कि हमारे शेयर्स में पैसा लगाइए वो किस बेसिस पे लगाएंगे, राइट? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है, क्योंकि याद रखिएगा जिस पी पे लाई ये कंपनी 9 के आसपास का, उसी के आसपास के सारे बैंक्स हैं, राइट? तो कंपनी ने ऐसा तो है नहीं कि बहुत जगह छोड़ रखी है, यहाँ पे बहुत बड़ा मुनाफा आपको होता हुआ देखने को मिल जाएगा। लिस्टिंग गेन भी याद रखिएगा बहुत मिनिमम होते हुए देखने को मिलेंगे, अगर होते हुए देखने को मिले, क्योंकि मार्केट का भी अभी पोजीशन आप देखेंगे तो थोड़ा सा नीचे आता हुआ देखने को मिल रहा है। तो आईपीओ में फिर से दिक्कत आती हुई देखने को मिल रही है। अगर कंपनी दोस्तों ये प्राइस बैंड थोड़ा सा नीचे ले आती 410, 420, 440 के आसपास, देन डेफिनेटली कुछ चीज़ बन सकती थी। ज़रूर 10 रुपये का ये आपको देखने को मिलता है फेस वैल्यू, बट इंपॉर्टेंट क्या है कि अभी जो कुछ चीज़ें सामने निकल के आई है उसको नोट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। 831 करोड़ का था, इसमें से कंपनी ने 363 करोड़ रुपीस तो बांट दिए, तो उसको कम करके आप आईपीओ में पैसा मान के चलिए आता हुआ देखने को मिलेगा। सबसे कम पोर्शन रिटेलर्स को दिया गया 10% का, 28 शेयर्स आपको एक लॉट में मिलेंगे। अभी अगर ग्रे मार्केट की बात करूं तो अगर अभी आप ग्रे मार्केट भी देखेंगे तो ग्रे मार्केट भी थोड़ी सी डाउन आई है। कल पैंतीस रुपये तक चल रही थी, आज पच्चीस रुपये ही रहती हुई देखने को मिल गई। तो हाँ, डेफिनेटली ग्रे मार्केट में भी थोड़ा सा जो एक्शन है वो थोड़ा सा नेगेटिव साइड की तरफ जाता हुआ देखने को मिल रहा है। Let suppose इसको मान के चलते हैं क्योंकि मार्केट्स गिर रहा है तो वो एक बड़ा रीज़न आपको होता हुआ देखने को मिल सकता है। अदरवाइज यहाँ पर, अ, किस प्रकार का सब्सक्रिप्शन निकल के आएगा वो तो अपने आप में बहुत चीज़ें डिस्कस करेगा ही, बहुत चीज़ें बताएगा ही। ज़रूर आपको यही कहूँगा कि पहले दूसरे दिन ज़रूर वेट करें, थर्ड डे एप्लीकेशन लगाने का सोचेगा, because जो सब्सक्रिप्शन निकल के आएगा वो बेसिकली इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बात करते हैं नेक्स्ट आईपीओ के बारे में जो है ड्रीमफोक्स।
तो ड्रीम फोक्स भी डेफिनेटली अब आपको लिस्टिंग की तैयारी करता हुआ देखने को मिलने वाला है। छः तारीख याद रखिएगा, वो डेट होगी जब ये आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा स्टॉक एक्सचेंजेस पे। जिनको भी मिला है वो डेफिनेटली कॉन्ग्रेचुलेशंस। एक सौ नौ रुपये प्राइस बैंड चल रहा है, मान के चलिए इसकी लिस्टिंग बढ़िया होती हुई देखने को मिलेगी। मार्केट्स का अगर यहाँ पर सहारा मिल गया तो डेफिनेटली और भी बढ़िया करता हुआ देखने को मिल जाएगा। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है कि जिनको नहीं मिला क्या वो खरीदारी कर सकते हैं। तो मैं आपको एक बात कह देता हूँ कि इसका पूरा detail video listing day strategy का आएगा, उसमें उन लोगों के लिए बात करूंगा जिन लोगों ने आईपीओ के अंदर पैसा लगाया था, उनको नहीं मिला, पर क्या वो खरीदारी कर सकते हैं, क्योंकि एक इंटरेस्टिंग स्पेस की कंपनी है, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो उसके बारे में बात करेंगे जब वीडियो यहाँ पे आउट होता हुआ देखने को मिलेगा तब। वो वीडियो जो है वो मंडे को मैं डाल दूंगा, बिकॉज ट्यूसडे को लिस्टिंग है तो एक दिन पहले ही सही रहता है वीडियो डालना, तो वो मंडे को मैं वीडियो अपलोड करके बता दूंगा कि आपको लिस्टिंग डे स्ट्रैटेजी क्या रखनी है इस आईपीओ के अंदर। अब कुछ एसएमई आईपीओ के बारे में जानकारी ले लेते तो देखिए वर्चुओसो का तो ग्रे मार्केट जो है वो ट्वेंटी टू रुपीज़ ही चलता हुआ देखने को मिल रहा है and subject to rates of forty four thousand buyers. Ameya Precisions का इक्कीस रुपये आपको ग्रे मार्केट चलता हुआ देखने को मिलेगा, but seventy seven thousand rupees is the subject to rates, which is definitely very very higher. बहुत अच्छा पैसा बनता हुआ देखने को मिल सकता है। जे एफ एल आठ हज़ार से आठ हज़ार पाँच सौ कुछ खास नहीं है। नाचुरा का तो यहाँ पे जी एम पी एक रुपये सेलर में चल रहा है। रहतान ज़ीरो यहाँ पे आपको दीपान का देखने को मिलेगा वन सेलर्स। जय जलराम का दो से तीन यानी subject to rates around fourteen hundred. Subject to rates जो आता है वो आठ हज़ार दो सौ निकल रहा है। Fix application rates are fourteen hundred. E P bio composites का अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। विवियाना का दो है लेकिन with a very less volume. तो डेफिनेटली एक्शन तो बनता हुआ देखने को मिल ही रहा है S M E I P Os के अंदर, बट मोस्टली जो अभी खुला हुआ है हाल में वर्चुओसो, वहाँ पर इंटरेस्ट जो मुझे लगता है कि बन सकता है बढ़िया। बट ये कि थोड़ा सा प्राइस बैंड जो रखा गया कंपनी के द्वारा वो थोड़ा सा हायर साइड पर रखा गया, बट उसके बावजूद subject to rates are quite good, तो उसमें कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नहीं जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.